नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TEACHERS WAY में। आज हम पॉलिटी की क्लास नंबर फोर करने वाले हैं। क्लास नंबर फोर अभी तक हम जो भी चीजें पढ़ चुके हैं आप लोगों ने देखा तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। ये आपकी पॉलिटी की थ्योरी क्लास है, पॉलिटी की थ्योरी क्लास है, ठीक है। ये लास्ट है, मैंने हिस्ट्री कराया, ज्योग्राफी कराया, अब पॉलिटी करा रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं कुछ भी नहीं कराऊंगा। इसके बाद हम 25 तारीख के बाद से history, geography, polity, economics, science के एमसीक्यू क्वेश्चंस करेंगे। एमसीक्यू क्वेश्चन के थ्रू पूरे सिलेबस को कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए, पॉलिटी की थ्योरी क्लास में ये चार बजे डेली आपको मिलती है। इसके अलावा ग्यारह बजे हिंदी की स्पेशल क्लास मॉर्निंग में, ठीक है, वीकली में तीन वीडियोज। इसके अलावा अगर जो मैं बात करूं आपके सात बजे हिंदी की प्रैक्टिस सेट, छः बजे आपकी जीके की प्रैक्टिस सेट और आठ बजे रीजनिंग की, आठ बज के पंद्रह मिनट पर रीजनिंग की प्रैक्टिस सेट मिलती है। चलिए आइए शुरू करते हैं। आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है यहाँ पे सारी चीजें जो लिखी है, एक बार मैं देख लेता हूँ। हाँ जी हाँ, साफ साफ दिखाई दे रहा। थोड़ा सा मैं इसको और गाढ़ा करने की कोशिश करता हूँ जिससे आपको देखने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो नहीं दिखाई दे रहा वैसे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, दिखाई दे रहा वैसे कोई दिक्कत नहीं। चलिए हम बात करें यहाँ पे लास्ट क्लास में हमने देखा था किस प्रकार से किस प्रकार से यहाँ पे भारत जो था पाँच सौ पाँच सौ पैंसठ रियासतें थी उनका एकीकरण किया जाता है, जिसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल की महत्वपूर्ण भूमिका थी। इसलिए इकतीस अक्टूबर को हम राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं और पटेल को, सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क नाम से भी संबोधित करते हैं। अब भाई भारत आजाद हो जाता है, भारत के राज्यों का विलय, भारत जो भी जो भी रियासतें थी उनका विलय हो जाता है। अब बात आती है कि भारत तो हो गया, एक भारत पूरा बन गया, लेकिन इनके बंटवारे की बात आती है। इनको बोला गया ना आर्टिकल भाग वन में, आर्टिकल अनुच्छेद वन में कि भारत राज्यों का संघ होगा, राज्यों का संघ होगा, लेकिन भारत के राज्यों का विभाजन कैसे होगा, भारत के राज्यों का बंटवारा कैसा होगा, इसको लेके बात चलने लगी। तो भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन आज हम टॉपिक भी पढ़ेंगे कि कैसे होता है। देखो तो राज्यों का बंटवारा को लेके यहाँ पे किया गया कि इस आधार पर यहाँ पे भाषा क्या कहा गया कि राज्यों का पुनर्गठन भाषा के आधार पर ना करके वहां के भूगोल, प्रशासन तथा वित्त विकास की सुविधाओं के अनुसार किया जाए, ठीक है। ये कहा गया कि भारत की जो राज्यों का गठन है, पुनर्गठन है या राज्यों का बंटवारा है, वो भाषा के आधार पर ना करके भूगोल, प्रशासन तथा वित्त विकास और सुविधाओं के अनुसार किया जाएगा। लेकिन वहीं पे तेलुगु भाषी एक नेता थे पोट्टी श्री राम लुल्लू, तेलुगु भाषी एक नेता थे पोट्टी श्री राम लुल्लू। अब उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे ये नहीं चाहिए, मैं अपने अपने जो राज्य है मेरा, मैं आंध्र प्रदेश राज्य से आता हूं, मैं तेलुगु भाषी राज्य से आता हूं, यानी कि मेरे यहाँ की जो जनता है वो तेलुगु बोलती है, तो आप ऐसे राज्यों का बंटवारा नहीं कर सकते, आप भाषा के आधार पर राज्यों का बंटवारा कीजिए कि भाई हम तेलुगु बोलते हैं तो हमारा एक अलग राज्य बना दीजिए, ठीक है। तो इसको लेके बवाल मच गया। अब पोट्टी श्री राम लुल्लू ने क्या किया भैया, अन्ना हजारे बनने की सोच ली। खैर अन्ना हजारे बाद में आए थे। पोट्टी श्री राम लुल्लू ने यहाँ पे छप्पन दिनों तक आमरण अनशन किया और छप्पनवें दिन उनकी मृत्यु हो जाती है। भाई कोई अनशन करता है किसी राज्य को लेके, तेलुगु भाषी राज्य को लेके, उनकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू को लगता है ये तो बहुत बड़ी बात हो गई, यहाँ पे दंगा भड़क सकता है, बहुत सारी चीजें हो सकती है, लोग परेशान हो सकते हैं, लोग सड़कों पर उतर सकते हैं, तो चलिए ठीक है भाई आंध्र प्रदेश को एक राज्य बना देते हैं। तो इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा था? आंध्र प्रदेश।
ठीक है, तो पोट्टी श्रीरामुलु तेलुगु भाषियों के नेता थे। ठीक है, याद रखिएगा। तो भाषाओं के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कैसे हुआ था? स्वतंत्रता के बाद भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की मांग को लेकर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 27 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को ए के धर की अध्यक्षता में भाषाई प्रांत आयोग का गठन किया। तो भाषाई प्रांत आयोग का गठन किया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, ठीक है, 27 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। इस रिपोर्ट के अनुसार कहा गया कि राज्यों का पुनर्गठन भाषा के आधार पर ना करके वहां के भूगोल, प्रशासन, वित्त व विकास की सुविधा के अनुसार किया जाएगा। ठीक, चलिए, इस आयोग की रिपोर्ट को जांचने के लिए कांग्रेस ने जेवीपी समिति का गठन किया। जेवीपी क्या है भाई? जेवीपी में तीन नेता थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, बी से वल्लभ भाई पटेल, बी से पद्दामी सीतारमैया। तो इस आयोग की रिपोर्ट, ये जो रिपोर्ट था भाषा के, आ, के जो रिपोर्ट था कि राज्यों के पुनर्गठन, इसके जांचने के लिए जेवीपी समिति का गठन किया गया। ठीक, मद्रास राज्य की बात करें, मद्रास राज्य में जाते हैं। अभी आपने कुछ दिन पहले हिंदी और तमिल को लेकर बवाल देखने को सुना था, अभिनेता एक दूसरे को लेकर ट्वीट कर रहे थे। ठीक है, चलिए, मद्रास राज्य के तेलुगु भाषियों के लिए भाषा के आधार पर अलग राज्य का गठन को की मांग को लेकर पोट्टी श्रीरामुलु ने आमरण अनशन शुरू किया और छप्पनवें दिन जब उनकी मृत्यु हो जाती है तो यहाँ पे बवाल मच जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा। इसके बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन, ये आपको याद रखना है, 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अलग राज्य का दर्जा दे दिया। इस आधार पर भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन बना? आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन आता है कि पहला राज्य भाषा के आधार पर गठित हुआ था कौन सा? आंध्र प्रदेश। कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरपन। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। ठीक है, चलिए, उन्नीस सौ तिरपन को ही भारत के पूर्व न्यायाधीश फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठित होता है। ठीक है, तो राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष की अध्यक्षता किसने की थी? फजल अली। किसने? फजल अली। कब? उन्नीस सौ तिरपन में ही। ये ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन में भारत के पूर्व न्यायाधीश थे फजल अली, इनकी अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग गठित किया जाता है। ठीक, इसके बाद राज्य पुनर्गठन आयोग क्या करता भाई? राज्य पुनर्गठन आयोग अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा चौदह राज्यों तथा पांच केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया जाता है। स्टार्टिंग में ही आपके भारत के अट्ठाईस उनतीस राज्य नहीं बन गए थे। ठीक है, पहले चौदह राज्य थे, पांच केंद्र शासित प्रदेश यानी कि केंद्र शासित मतलब यूनाइटेड टेरिटरी जो केंद्र के अधीन रहकर कार्य करेंगे। ठीक है, चलिए, यहाँ पर राज्य पुनर्गठन आयोग जिसकी अध्यक्षता फजल अली ने की थी और उसमें चौदह राज्य और पांच केंद्र शासित प्रदेशों का गठन की बात कर दी जाती है। इसके बाद उन्नीस सौ साठ आता है, इसमें पंद्रहवें राज्य के रूप में गुजरात का गठन किया जाता है, यानी कि चौदह पंद्रहवा चौदह राज्य पहले थे, धीरे धीरे अलग अलग राज्यों का गठन शुरू हो जाती है। तो 1960 में पंद्रहवा राज्य कौन बना था? गुजरात। याद रखिएगा, 1960 में पंद्रहवा राज्य कौन ऐड हुआ था? गुजरात। ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन तिरसठ आता है, इसमें आसाम से अलग होकर नागालैंड सोलहवां राज्य बन जाता भारत का। उन्नीस सौ तिरसठ में आसाम से अलग होकर नागालैंड सोलहवां राज्य बन जाता है। उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा पंजाब से अलग होकर सत्रहवां राज्य बन जाता है, यानी कि पंजाब से अलग होकर हरियाणा भारत का सत्रहवां राज्य बन जाता है उन्नीस सौ छियासठ में।
उसके बाद अगर जो बात करें उन्नीस सौ बहत्तर में मेघालय उन्नीसवां राज्य बनता है। उसी के बाद उन्नीस सौ बहत्तर में ही मणिपुर बीसवां राज्य बनता है। उन्नीस सौ बहत्तर में ही यहाँ पे त्रिपुरा इक्कीसवां राज्य बन जाता है। यानी कि उन्नीस सौ बहत्तर में तीन राज्य आते हैं, एक मेघालय उन्नीसवां राज्य, मणिपुर बीसवां राज्य और त्रिपुरा इक्कीसवां राज्य, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर में। इसके बाद उन्नीस सौ पचहत्तर में सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बनता है। उन्नीस सौ पचहत्तर में सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बनता है और उन्नीस सौ सतासी में मिजोरम तेईसवां राज्य, इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश चौबीसवां राज्य और गोवा आपका पच्चीसवां राज्य बन जाता है उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है। उसके बाद एक नवंबर दो हज़ार की बात करें, यहाँ पे छत्तीसगढ़ छब्बीसवां राज्य बन जाता है। और याद रखिएगा ये वाले जो है इनके सीएम भी याद रखिएगा, वो एक दो हज़ार एक नवंबर दो हज़ार को छत्तीसगढ़ छब्बीसवां राज्य बना और अजीत जोगी इसके प्रथम मुख्यमंत्री थे। नौ नवंबर 2000 को उत्तराखंड उत्तर प्रदेश के तेरह जिलों को काट के अलग बनाया गया, सत्ताईसवां राज्य बना, नित्यानंद स्वामी प्रथम मुख्यमंत्री यहाँ के बने थे, ठीक है। पंद्रह नवंबर 2000 को झारखंड अट्ठाईसवां राज्य बना था, बाबूलाल मरांडी यहाँ पे प्रथम मुख्यमंत्री बने थे। यानी कि सन 2000 में तीन राज्य बने थे, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड। दो जून 2014 को याद रखिएगा आंध्र प्रदेश से अलग करके तेलंगाना एक अलग राज्य बना गया, उनतीसवां राज्य भारत का बना था। के चंद्र राव के चंद्रशेखर राव प्रथम मुख्यमंत्री थे। वर्तमान में भारत में 28 राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश है, ये भी याद रखिएगा। तेलंगाना बना था दो जून दो हजार चौदह को अलग होकर भारत का उनतीसवां राज्य, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। के चंद्रशेखर राव प्रथम मुख्यमंत्री थे। इतना क्लियर है, इतना क्लियर है बाबू, जितना मैं करा रहा हूं उतना याद करते चलो, जितना मैं करा रहा हूं उतना देखते चलो अच्छे से। जो चीजें मैं बताऊं ये सारे इंपॉर्टेंट जो मैं बता रहा हूं ये इंपॉर्टेंट याद करते चलो, याद रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। अब देखो उनतीसवां राज्य तेलंगाना बना था, कहोगे सर जी अट्ठाईस कैसे हुए, जम्मू कश्मीर भी राज्य था लेकिन इसको दो केंद्र शासित प्रदेशों में तोड़ दिया गया, ठीक है। तो इसलिए अब जम्मू कश्मीर राज्य जब नहीं रहा तो भारत में राज्यों की संख्या फिर से अट्ठाईस हो गई है, ठीक है। चलिए इतना याद रहेगा ना, इतना याद रहेगा। स्क्रीनशॉट लेना हो ले सकते हो, नहीं तो लिखना हो लिख सकते हो, ठीक है। चलिए अब भारत के क्षेत्रीय परिषद की बात करें, सर जी ये क्या होता है क्षेत्रीय परिषद, ठीक है। पांच टोटल क्षेत्रीय परिषद बनाई गई। कितनी क्षेत्रीय परिषद है? पांच। क्षेत्रीय परिषद कितनी है? पांच, ठीक है। क्षेत्रीय परिषदों के संबंध में मूल संविधान में कोई प्रावधान नहीं है। क्वेश्चन आ सकता है इनमें से किसके संबंध में मूल संविधान में कोई प्रावधान नहीं है, तो याद रखिएगा क्षेत्रीय संविधान में कोई कोई प्रावधान नहीं है। ठीक है, चलिए आगे चलें चलें, ठीक है, आगे चलें। लेकिन उन्नीस सौ छप्पन की धारा पंद्रह के अनुसार इसके संबंध में प्रावधान किया गया, ठीक है। वर्तमान में भारत में कुल पांच क्षेत्रीय परिषदें हैं। इसका गठन कौन करता है? राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। इसके अध्यक्ष भारत के गृह मंत्री और उपाध्यक्ष याद रखिएगा इसके भारत के मुख्यमंत्री होते हैं। क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो भारत के गृह मंत्री। क्वेश्चन आ सकता है क्षेत्रीय परिषद कितने हैं? पांच। क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? भारत के गृह मंत्री। क्षेत्रीय परिषद के उपाध्यक्ष कौन होते हैं? भारत के उस राज्य के मुख्यमंत्री, उस राज्य के मुख्यमंत्री। पांच क्षेत्रीय परिषद है। गठन किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा। क्लियर है? क्लियर है।
अगर जो यहाँ पे गृह मंत्री उपस्थित नहीं है तो इसकी जगह पे कोई और केंद्रीय मंत्री भी अध्यक्ष हो सकता है, ये भी याद रखिएगा क्षेत्रीय परिषद से रिलेटेड। तो क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है? क्षेत्रीय परिषद के संबंध में मूल संविधान में कोई प्रावधान नहीं है, ठीक है, लेकिन उन्नीस सौ छप्पन की धारा पंद्रह के इसके संबंध में प्रावधान किया गया। कितने क्षेत्रीय परिषद है? पांच। इसका गठन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, इसके अध्यक्ष गृह मंत्री होते हैं, इनकी उपस्थिति में कोई भी केंद्रीय मंत्री हो सकता है, इनके राज्यों के जो मुख्यमंत्री होते हैं इसके उपाध्यक्ष होते हैं, ठीक है। चलिए, पांच क्षेत्रीय परिषद है, इन्हीं में अलग अलग राज्यों को डाल दिया गया है। सबसे पहले हम पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बात करें, यहाँ पे पूछ सकता है भाई पूर्वी क्षेत्रीय परिषद, पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद, इसका मुख्यालय कहाँ है, ठीक है। तो पूर्वी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय है कलकत्ता, पूर्वी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय कलकत्ता, इसमें बारह राज्य हैं और सबसे बड़ी क्षेत्रीय परिषद कौन सी है? पूर्वी क्षेत्रीय परिषद। सबसे बड़ी क्षेत्रीय परिषद कौन सी है? पूर्वी क्षेत्रीय परिषद, इसका मुख्यालय कहाँ के? कोलकाता, ठीक है। चलिए, सबसे बड़ी क्षेत्रीय परिषद है, इसमें कौन कौन से राज्य आते हैं पूर्वी क्षेत्रीय परिषद में? बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आसाम, सिक्किम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम। सबसे बड़ी क्षेत्रीय परिषद पूर्वी क्षेत्रीय परिषद। कितने राज्य हैं? बारह। को हेडक्वार्टर कहाँ पे? मुख्यालय कोलकाता, ठीक है। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय है मुंबई। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय कहाँ? मुंबई। सबसे छोटी, सबसे छोटी क्षेत्रीय परिषद पश्चिमी, सबसे बड़ी पूर्वी, सबसे छोटी पश्चिमी, ठीक है। तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश इसमें आते हैं। देखो यहाँ पे गोवा, महाराष्ट्र, गुजरात, दमन दीव और दादर नगर हवेली, ठीक है। देखो अब ये चीज थोड़ा सा सही कर लो, ठीक है। एक केंद्र शासित प्रदेश, एक केंद्र शासित प्रदेश, क्योंकि दमन दीव और दादर नगर हवेली को एक मिला के एक केंद्र शासित प्रदेश कर दिया गया, ठीक है। तो गोवा, महाराष्ट्र और गुजरात, ये तीन राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश यहाँ पे आता है पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद में। मुख्यालय मुंबई सबसे छोटा, पूर्वी क्षेत्रीय परिषद मुख्यालय कोलकाता सबसे बड़ा, बारह राज्य आते हैं, ठीक है। उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की बात करें, मुख्यालय दिल्ली, उत्तरी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय दिल्ली, पांच राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश आते हैं यहाँ पे, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, दिल्ली, चंडीगढ़, ठीक है। जम्मू कश्मीर, दिल्ली, चंडीगढ़। अब देखो, अब देखो यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे इसको भी थोड़ा सा एडिट कर लो, ये पुराना थोड़ा सा मेरा बनाया हुआ नोट्स था, यहीं से मैं पढ़ा रहा हूँ। उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की अगर जो हम बात करें, यहाँ पे क्या है आपको याद करना है, क्या है आपको याद करना है, ठीक है। यहाँ पे देखो आप कहोगे पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और हिमाचल प्रदेश, ये चार राज्य यहाँ पे आते हैं। कितने राज्य? चार राज्य आते हैं, चार राज्य आते हैं। और जम्मू कश्मीर और लद्दाख यहाँ पे J N K, J N K and Ladakh, ये दो केंद्र शासित प्रदेश हो गया, दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश हो गया और चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश हो गया, ठीक है। चलिए चंडीगढ़ भी यूनाइटेड टेरिटरी के अंदर आता है, यानी कि एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार, चार केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है, चार केंद्र शासित, एक जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो कर लो, ठीक है। तो याद रखोगे ना, इसके उत्तरी क्षेत्रीय परिषद मुख्यालय दिल्ली, चार राज्य और चार केंद्र शासित प्रदेश, चार राज्य कौन कौन से? पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश। चार केंद्र शासित प्रदेश कौन से कौन से? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दिल्ली, चंडीगढ़। क्लियर है? चलो आगे चले, मध्य क्षेत्रीय परिषद की बात करें, मुख्यालय इलाहाबाद है, मुख्यालय इलाहाबाद है, चार राज्य है इसमें, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो मध्य क्षेत्रीय परिषद का हेडक्वार्टर इलाहाबाद, मध्य क्षेत्रीय परिषद का हेडक्वार्टर इलाहाबाद, चार राज्य आएंगे इसमें, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ और आपका मध्य प्रदेश।
दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद की बात करें, अंतिम है आपका, इसका मुख्यालय चेन्नई है। दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद में पांच राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश आते हैं, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल व पुडुचेरी यूटी यूटी, ठीक है। पांच राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद में, मुख्यालय चेन्नई में, ठीक है। चलिए ये खत्म होता है। आइए अब हम एक और आर्टिकल्स देख लेते हैं। अब हम अनुच्छेद की बात करेंगे। एक आर्टिकल में हम बात करें, हम भागवन सिर्फ पढ़ लेते हैं, बाकी हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। हम सिर्फ भागवन पढ़ लेते हैं भारतीय संविधान के आर्टिकल्स, यहां से हम उतने ही करेंगे जितना आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी एक्स्ट्रा हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम भाग वन की बात करें। भाग वन में बात करें, हाँ, कितने भाग है, बाईस भाग आप पढ़ोगे, टोटल बाईस भाग है, ठीक है। तो भाग वन की बात करें, इसमें संघ व उसके राज्य के बारे में दिया गया है। हमें कोई नया राज्य बनाना हो, हमें कोई राज्य का नामकरण करना हो, हमें किसी राज्य की सीमा को परिवर्तन करना हो, ठीक है, हमें किसी राज्य के नाम को बदलना हो, तो यहाँ पे हम भाग वन में जाएंगे, ठीक है। तो भाग वन में भारतीय संविधान के किसके बारे में दिया गया है, संघ व उसके राज्य क्षेत्र के बारे में, संघ व उसके राज्य क्षेत्र के बारे में, ठीक है। अनुच्छेद एक से चार तक, भाग एक कहां से कहां तक है, अनुच्छेद एक से चार तक, और भाग एक में संघ व उसके राज्य क्षेत्र के बारे में दिया गया। फिर से बोलो मेरे साथ, भाग एक संघ व उसके राज्य क्षेत्र के बारे में है, आर्टिकल कौन सा है, अनुच्छेद कौन सा, एक से चार, ठीक है। भारतीय संविधान की बात करें, भाग वन में पढ़ेंगे, भाग वन का नाम है संघ व उसके राज्य क्षेत्र से, अनुच्छेद एक से चार। अब भाग वन में अनुच्छेद एक क्या कहता है, अनुच्छेद एक कहता है कि भारत एक राज्यों का संघ होगा। राज्यों का संघ मतलब अलग अलग राज्य होंगे, अलग अलग राज्य होंगे, उनका सेंटर कौन होगा, भारत होगा। भारत राज्यों का संघ होगा, भारत राज्यों का संघ होगा किसके अनुसार, ये अनुच्छेद वन के अनुसार, ठीक है। अनुच्छेद दो क्या कहता है भाई, राज्यों का बंटवारा, राज्य की सीमा, नए राज्य का गठन हम कर सकते हैं अनुच्छेद दो को में परिवर्तित करके। अनुच्छेद दो का यूज करके हम राज्यों का बंटवारा, राज्य की सीमा में परिवर्तन, नए राज्य का गठन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कोष्टक में मैंने लिख दिया संसद। संसद क्या होता है भाई, संसद ऐसे नहीं होता है, संसद के तीन अंग होते हैं, तीन इसका भी एक वो होता नियम होता है। एक आपका होता है राज्यसभा जो उच्च सदन होता है, ठीक है, एक होता है लोकसभा जो लोअर सदन होता है, ठीक है, एक होता है आपका आपका राष्ट्रपति लास्ट में, ठीक है। ये तीन प्रोसेस होता है। आप कोई भी बिल लेके आओगे, आपको राज्य का बंटवारा करना है, सबसे पहले आप राज्यसभा में एक बिल पेश करोगे, भैया मैं यहाँ पे राज्य का बंटवारा करना चाहता हूँ। राज्यसभा में दो तिहाई बहुमत से आपका बिल पास हो जाएगा तो ये लोकसभा में जाएगा, लोकसभा में दो तिहाई बिल से पास हो जाएगा, तब चलिए ठीक है, अब लगभग लगभग माना जाता चलो ये बिल पास ही है। तो यहां से अब तीसरा स्टेप ये प्रेसिडेंट के बाद जाएगा, जब तक वो राष्ट्रपति उस पर साइन नहीं करेगा तब तक वो नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो ये तीन स्टेप होते हैं, यानी कि अगर जो किसी राज्य का गठन करना हो, राज्य की सीमा में परिवर्तन करना हो, नए राज्य का गठन करना हो, तो यहाँ पे संसद के द्वारा ही ये चीजें हो सकती हैं। किसके द्वारा? संसद के द्वारा, ऐसे ही नहीं किया जा सकता, ठीक है। चलिए अनुच्छेद तीन की बात करें, इसमें नए राज्य का निर्माण, राज्य की सीमा, नए राज्य का गठन व नामों में परिवर्तन कौन कैसे करेगा, इसके बारे में अनुच्छेद तीन में, तीन में दिया गया, ठीक है, संसद में साधारण बहुमत के आधार पर, ठीक है। चलिए अनुच्छेद चार की बात करें, अनुच्छेद चार की बात करें, अनुच्छेद दो व अनुच्छेद तीन, ठीक है, अनुच्छेद दो अनुच्छेद तीन को मिला के यहाँ पे अनुच्छेद चार बनाया गया है। चलिए इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए ठीक है, क्लियर है। तो ये हम इतना हम पढ़ लिए अब याद रखिएगा जो भी चीजें मैंने बताई, ठीक है। अब ये भाग भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम भारतीय नागरिकता के बारे में पढ़ेंगे, किस हिसाब से भारत की नागरिकता आप ले सकते हो, ठीक है। अगर जो विदेशी नागरिक हो, नागरिक हो और नागरिकता के बारे में क्या क्या चीजें दिया गया है, ठीक है, कितने प्रकार से आप भारत में नागरिकता ले सकते हो, इसके बारे में हम भाग दो पढ़ेंगे। भाग तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पड़ता है। भाग तीन और भाग दो, भाग तीन और भाग दो ये हम कल पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बस इतना ही पढ़ेंगे और कोशिश करेंगे यही भी आपको याद करा दे। उसके बाद नेक्स्ट क्लास में यानी कि कल हम भाग तीन भाग दो पढ़ेंगे, भाग चार हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। यार कैसा लगा क्लास आप कमेंट करके बताना, एक दो बार देखते रहो, हाँ एक दो बार देख लो, अच्छे से समझ में आ जाएगा, अच्छे से याद हो जाएगा। जब एग्जाम में बैठोगे तो याद आएगा, मेरी याद जरूर आएगी, है। चलो ठीक है, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं इस क्लास में, बाय बाय, जय हिंद जय भारत। और हाँ, Telegram group WhatsApp group join नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जल्दी से ज्वाइन करो। चलिए मिलते हैं इस क्लास में, बाय बाय।